नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आप भी e-sharm card बनवा चुके हैं या फिर आप बनवाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं कि e-sharm card के लाभ क्या हैं और हानि क्या है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि लाभ में यहाँ पर आपको दो लाख रुपए दिए जाते हैं और और भी कई बड़े लाभ दिए जाते हैं, जिसकी जानकारी मैं आपको यहाँ पर दूंगा और इसमें क्या-क्या नुकसान होगा e-sharm card बनवाने से, उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ। काफ़ी व्यक्तियों के कमेंट हैं, सवाल हैं कि जो e-sharm card बनवाएगा तो उनके बैंक में पैसे कब तक आएंगे, क्या उनके बैंक से पैसे कटेंगे, असंगठित क्षेत्र कौन होते हैं। दोस्तों यहाँ पर सभी सवालों के जवाब हम आपको देने वाले हैं और करीब आपके यहाँ पर मैं आपकी जानकारी बता दूं, करीब 10 से 15 ऐसे सवाल हैं जो सभी व्यक्तियों के मन में रहते हैं। उन सभी सवालों का जवाब मैं यहाँ पर देने वाला हूँ और सभी जो डाउट है वह क्लियर मैं करने जा रहा हूँ। तो अगर आप भी इसके बारे में फुल इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको लेकर चलता हूँ सवालों की ओर और, और आपको वहाँ पर पूरी जानकारी लाइव दिखा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बस आपसे छोटा सा निवेदन रहेगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है कि असंगठित कामगार कौन होते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कोई भी कामगार जो गृह आधारित कामगार, स्वयं नियोजित कामगार या फिर असंगठित क्षेत्र में कार्यरत वेतन भोगी कामगार है और ई एस आई सी या ई पी एफ ओ का सदस्य ना हो, उसे ई संगठित यानी कि असंगठित कामगार कहा जाता है। यानी दोस्तों जो अपना स्वयं का कार्य करता है, मेहनत करता है, मजदूरी करता है या फिर कोई रेहड़ी वाला है, पटरी वाला है, सब्जी बेचने वाला है या फिर खुद की दुकान है, वह सभी जो व्यक्ति है वह असंगठित क्षेत्र में आते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि असंगठित क्षेत्र क्या है, तो हम आपको वह भी जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों असंगठित क्षेत्र क्या है वह भी आप यहाँ पर जान लीजिए। असंगठित क्षेत्र में ऐसे प्रतिष्ठान इकाइयाँ शामिल है जो वस्तुओं सेवाओं के उत्पादन बिक्री में लगी हुई हैं और 10 से कम कामगारों को नियोजित करती है। वे इकाइयाँ ई एस आई सी और ई पी एफ ओ के अंतर्गत कवर नहीं है, यानी कि वह कोई भी टैक्स ना भरती हो, चाहे उनकी स्वयं की दुकान हो, स्वयं का कार्य हो या फिर मेहनत करते हो, मजदूरी करते हो, भट्टे वाले हों, सब्जी वाले हों, रेहड़ी वाले हों, पटरी वाले हों, वह सभी असंगठित क्षेत्र में आते हैं। और असंगठित क्षेत्र वह है जो दोस्तों किसी प्रकार का टैक्स ना भरते हों। और यहाँ पर जैसे कि बताया गया है कि असंगठित क्षेत्र में ऐसे प्रतिष्ठान इकाइयाँ शामिल है जो वस्तुओं सेवाओं यानी कि कोई भी वस्तु अगर आप वस्तुओं का काम करते हैं, उत्पादन करते हैं, बिक्री करते हैं, खरीदते हैं, वह सभी असंगठित क्षेत्र में आते हैं। अब दोस्तों आपने सुना होगा कि जब आपको कार्ड मिलेगा, यानी कि श्रमिक कार्ड मिलेगा, तो आपको यूएन एक नंबर मिलेगा। तो यूएएन क्या है वह भी दोस्तों हम आपको यहाँ पर बता देते हैं। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि यह एक सर्विक सर्विक खाता संख्या है, यह बारह अंकों का होता है और इससे इस श्रम पोर्टल पर पंजीकरण के बाद प्रत्येक असंगठित कामगार को विशिष्ट रूप से प्रदान किया जाता है। यूएन नंबर एक अस्थायी नंबर होगा, इनके आपको जीवन में एक बार मिलेगा और पूरा जीवन भर आप इस नंबर से ही लाभ उठा पाएंगे, यानी कि अर्थात एक बार प्रदान किया जाएगा, इसके बाद यह कामगार के लिए अपरिवर्तित होगा। यानी दोस्तों आपको पूरी उम्र इस नंबर से ही लाभ मिलता रहेगा। दोस्तों कुछ व्यक्तियों की क्वेश्चन है, क्या अकाउंट से पैसे कटेंगे, यह लाभ कम मिलेगा, पैसा कम मिलेगा, तो उसकी भी जानकारी हम आपको यहाँ पर देने वाले हैं। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो व्यक्ति e-sharm card बनवाएंगे उनको क्या लाभ मिलेगा, इनके असंगठित क्षेत्र कामगार के जो व्यक्ति है उनको लाभ कम कैसे मिलेगा, वह हम दोस्तों आपको यहाँ पर बता देते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि केंद्र सरकार ने e-sharm पोर्टल विकसित किया है जो असंगठित कामगारों का आधार से संबंध एक केंद्रीयकृत डेटाबेस होगा। यानी दोस्तों आपका जो डेटाबेस है वह सरकार द्वारा फील्ड किया जाएगा। यहाँ पर बताया कि जैसे कि पंजीकरण के बाद उन्हें B P S B Y के तहत दो लाख रुपए का दुर्घटना बीमा कवर भी दिया जाएगा। भविष्य में असंगठित कामगारों से सभी सामाजिक सुरक्षाओं का लाभ, यानी कि जो भी सामाजिक सुरक्षा के अंतर्गत योजनाएं चलाई गई है उन सभी का लाभ आपको दिया जाएगा, चाहे वह बेटी के लिए हो, बेटी की पढ़ाई के लिए हो, बेटी की शादी के लिए हो या फिर बच्चों की पढ़ाई के लिए हो, जो भी लाभ सामाजिक सुरक्षा के अंतर्गत दिया जाता है वह सभी e-sharm card के जरिए दिया जाएगा। मैं दोस्तों इस पोर्टल के माध्यम से प्रदान किए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर बताया गया कि आपातकालीन और राष्ट्रीय महामारी जैसी स्थितियों में पात्र असंगठित कामगारों को आवश्यक सहायता प्रदान करने के लिए इस डेटाबेस का उपयोग किया जाएगा। यह दोस्तों अगर कोई आपातकालीन स्थिति आ जाती है जैसे कि बाढ़, भूकंप, आंधी, तूफान जैसी, और उनसे कोई नुकसान हो जाता है तो उसकी भरपाई भी सरकार द्वारा की जाएगी। वहीं दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि महामारी के अंतर्गत भी, यानी कि महामारी के चलते हुए भी उनको बड़ा लाभ दिया जाएगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कोरोना महामारी के बीच जैसे कि आप सभी ने परेशानियों का सामना किया है, तो वहीं सरकार द्वारा कहीं ना कहीं आपको लाभ भी दिया है। यानी कि जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सरकार ने जनधन योजना के अंतर्गत पाँच सौ पाँच सौ रुपये सभी के अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है। हालांकि कुछ व्यक्तियों को उसका लाभ नहीं मिल पाया है, लेकिन e-sharm card इसी वजह से बनाया जा रहा है कि जिससे कि गरीब व्यक्तियों का जो डाटा है वह सरकार द्वारा फील्ड हो सके और ऐसी स्थिति में उनको लाभ दिया जा सके। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दो लाख रुपए का कमर बीमा भी मिलता है, जिससे कि अगर आपकी दुर्घटना हो जाती है तो आपको दो लाख रुपए का लाभ दिया जाएगा और हाथ डैमेज हो जाता है, विकलांग हो जाता है पूर्ण रूप से, तो उनको एक लाख रुपए सरकार द्वारा दिया जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस, इस योजना के अंतर्गत आपको तीन हज़ार रुपये महीना पेंशन भी दी जाती है। वह कैसे दोस्तों, मैं आपको उसके बारे में भी डिटेल वाइज जानकारी दूंगा। नेक्स्ट आपका सवाल है यहाँ पर कि असंगठित कामगार ई पोर्टल पर पंजीकरण कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप सीधा सी एस सी केंद्र पर जाकर अपना e-sharm card बनवा सकते हैं या फिर आप स्वयं अपनी सहायता से भी, यानी कि स्वयं भी अपने मोबाइल से e-sharm card के लिए आप पंजीकरण कर सकते हैं। दोस्तों इसको आपको शुल्क क्या देना होगा, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो शुल्क सरकार द्वारा रखा गया है वह कोई भी शुल्क नहीं है। आप सीधा सीएससी केंद्र पर जाकर e-sharm card बनवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात आती है कुछ व्यक्तियों के सवाल हैं कि पंजीकरण करवाने के बाद यानी कि e-sharm card बनवाने के बाद उनके बैंक खाते से पैसा काटा जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपका यह भी डाउट क्लियर कर देता हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो पंजीकरण व्यक्ति करेंगे और उनका यहाँ पर पैसा काटा जाएगा या नहीं, तो यहाँ पर जान लेते हैं। यहाँ पर बताया कि नहीं, यानी कि आप यानी कि आपके बैंक का जो पैसा है वह नहीं काटा जाएगा जाएगा। और सामाजिक सुरक्षा योजनाओं के अंतर्गत लाभों का लाभों या फिर केंद्र राज्य सरकार द्वारा प्रदेय अन्य लाभों की सीधे कामगार के खाते में बाधारित प्रदायिक सुनिश्चित करने के लिए बैंक विवरण प्रदान किए जा रहे हैं। यानी कि अगर जैसे कि हमने आपको बताया है कि अगर कोई आपदा आ जाती है, कोई महामारी आ जाती है, तो उसके चलते उनको पैसा दिया जा सके, इसलिए बैंक विवरण, बैंक की जानकारी सरकार द्वारा मांगी गई है। आपके अकाउंट से एक भी रुपया नहीं कटेगा, बल्कि सरकार द्वारा ही जो सामाजिक सुरक्षा सामाजिक के तहत यहाँ पर जो योजनाएं चलाई गई हैं उन सभी का लाभ आपको दिया जाएगा। सही दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इसकी कोई भी समय अवधि नहीं है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि क्या e-sharm card की कोई समय अवधि है, तो दोस्तों इसका कोई समय अवधि नहीं है, या पूरी उम्र तक आपके साथ रहेगा, आपको लाभ देता रहेगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि e-sharm card में अगर आपसे कोई गलती हो गई है, आपका एड्रेस गलत हो गया है या फिर नाम गलत हो गया है, तो या फिर आप अपडेट करना चाहते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि अगर कामगार अपना कोई डाटा यहाँ पर दोस्तों अपडेट करना चाहता है तो वह भी कर सकता है। अब कौन कौन सा डाटा यहाँ पर, यानी कौन कौन सा जो डाटा है अपडेट कर सकता है वो भी आप यहाँ पर जान लीजिए। यहाँ पर बताया गया कि एक बार पंजीकरण होने पर कामगार ई पोर्टल पर जाकर या फिर निकटतम सीएससी केंद्र पर जाकर आप अपना ब्यौरा चेंज करवा सकते हैं। और चेंज क्या करवा सकते हैं दोस्तों वह भी आप यहाँ पर जान लीजिए। अपना मोबाइल आप बदलवा सकते हैं, वर्तमान का जो पता है वह आप चेंज कर सकते हैं, व्यवसायिक जो भी आपका कार्य है वह आप चेंज कर सकते हैं, और जो आपकी शैक्षिक योग्यता है वह भी आप चेंज कर सकते हैं। आप क्या कार्य करते हैं, अगर आपने कोई अदर कार्य डाल दिया है तो वह भी आप अपडेट कर सकते हैं, और पारिवारिक जो भी विवरण है, नाम पता वगैरह, वो भी आप चेंज कर सकते हैं। तो ये सभी समस्याओं का समाधान भी यहाँ पर दिया गया है। या तो आप स्वयं भी कर सकते हैं अपने मोबाइल से, या फिर अगर आपको मोबाइल से करना नहीं आता है तो आप सीधा सीएससी केंद्र पर जाकर यह दोस्तों अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपका नेक्स्ट सवाल दिया गया है कि क्या किसान को भी इस पोर्टल पर लाभ मिलेगा, क्या वह भी पंजीकरण करा सकते हैं? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि केवल यहाँ पर कृषि श्रमिक या भूमिहीन जो किसान हैं वही e-sharm के लिए आवेदन कर सकते हैं और वह ही दोस्तों अपना sharm card बनवा सकते हैं। यानी कि दोस्तों जिनके पास ज़्यादा भूमि नहीं है, ज़्यादा ज़मीन नहीं है, वह इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। श्रमिक किसान हैं, मजदूरी करते हैं खेतों में, तो वह भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन जिसके पास दोस्तों अधिक भूमि है तो वह इसके लिए आवेदन ना करें। दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर पेंशन का लाभ भी दिया जाता है। जैसे कि हमने आपको बताया था कि तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन दी जाती है, तो उसके लिए आपको थोड़ा इन्वेस्टमेंट करना होगा। दोस्तों ध्यान रहे कि आप जितना भी इन्वेस्टमेंट करेंगे उतना ही सरकार करेगी। सपोज that अगर आप अट्ठारह की उम्र में इस योजना के अंतर्गत जुड़ते हैं, पेंशन बनवाते हैं, तो आपको पचपन रुपये देने होते हैं। अगर पचपन रुपये आप देते हैं तो पचपन रुपये ही सरकार देती है, यानी कि प्रति माह आपके अकाउंट में एक सौ दस रुपये दिए जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर इस पेंशन के तहत अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो उम्र है वह 18 से और आपकी 40 साल के बीच की उम्र होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 जो भी आपकी उम्र है उसके आधार पर ही आपको पैसे जमा करने होंगे। उसका विवरण आपको हम दिखा देते हैं एक बार। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पेंशन का ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों हम आपको यहाँ पर पूरा विवरण जो है वह आपको दिखा देते हैं कि आपको कितना यहाँ पर पैसा किस प्रकार से पैसा देना होगा। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो ऑप्शन हमारे हैं वह निकल कर आ चुके हैं और अब हम आपको यहाँ पर पूरी डिटेल पेंशन की दिखा देते हैं कि किस प्रकार से और किस उम्र में आपको कितना यहाँ पर जो आपका पेमेंट है वह देना होगा। तो आप यहाँ पर ब्यौरा देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर आपके 18, 19, 20 यहाँ पर पूरी एज दी गई है और साठ साल की उम्र में आपको यह लाभ दिया जाएगा। पचपन रुपये अगर आप जमा करते हैं तो पचपन रुपये ही सरकार जमा करेगी और आपके अकाउंट में एक सौ दस रुपये यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसी प्रकार से यहाँ पर पूरी लिस्ट दी गई है, विवरण दिया गया है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। जिस भी उम्र में आप यहाँ पर इस पेंशन योजना के तहत अप्लाई करते हैं तो उसी प्रकार से यहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा, पैसा जमा करना होगा। सपोज that अगर आप पैंतीस साल की उम्र में जुड़ते हैं तो आपको यहाँ पर एक सौ पचास रुपये जमा करने होते हैं, एक सौ पचास रुपये सरकार करेगी और टोटल तीन सौ रुपये आपके अकाउंट में आएंगे। चालीस साल की उम्र में जुड़ते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर दो सौ रुपये जमा करने होते हैं, दो सौ रुपये सरकार करेगी जमा और सीधे चार सौ रुपये आपके अकाउंट में जाएंगे। तो इस प्रकार से आप दोस्तों लाभ ले सकते हैं। अगर आप पेंशन बनवाना चाहते हैं तो आप सीधे इस सियासी केंद्र पर जाकर अपनी पेंशन यह बनवा सकते हैं या फिर आप अपने मोबाइल से भी यह अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ये थे आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा और उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा ताकि और भी व्यक्ति को यह लाभ मिल सके और दोस्तों उन तक यह जानकारी पहुँच सके। निवेदन यह करेंगे कि अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। दोस्तों मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही जानकारी के साथ। जब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।